हेलो दोस्तों मेरा नाम है आजे सागर और आप देख रहें आपका अपना चैनल एर्वी अन्बोक्सिंग तो भाई हो एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है आप लोगों का आज हम किसी स्पेर पार्स के नहीं देखाएंगे आज हम अन्बोक्सिंग करेंगे एक वाइक राइडर के लिए सबसे एहम चीज्ट क्या है एक बाइक राइडर के उसकी डिश्ट सेफ्टी सेफ्टी भाई बहुत तरीके राइदसे dances हम लोग करेंगे हम सूद्ट हम लिया हुआ है आज बहुती प्रिमियम क् Midnight का जो बहुत 20 Pe komba1 माल बद हधी अधरी मेरा हेलमेट नहीं टूटेगा तो इस चीज के लिए मेरा विश्वास है भाई कि ये जो हेलमेट जिसकी हम अन्बॉक्सिंग करेंगे मुझे नहीं लगता कि ये टूटेगा गिरने पर क्योंकि बहुत ही ज्यादा कंपनी का नाम बहुत बढ़ा ब्रैंड है तो आपने सुना होगा नाम तो रोयल इंसान का हमने बैसिकली तीन हैल्मिट खरीदें जिसके अंदर सबसे स़स्ता इसले लिए है कि ऐसा नहीं है कि अच्छे बजट मे एक medium budget में जिसे हर एक बंदा खरीच सकता है चहें वो splendor चलाता हो चहें वो pulser चलाता हो चहें वो pulser 220 चहें premium bike चलाता हो सब afford कर सकते हैं उस helmet को तो उसकी कीमत है भई 1800 रुपे simple सी कीमत है और 1800 नहीं है थोड़ी से जाद है तो कितनी प्राइज है उसका exactly आपको वीडियो के अंदर दिखाएंगे और helmet की quality आप देखके अगर आपको पसंद आए तो मुझे बोलना भई comment जरूर करना कि आपको यह helmet कैसे लगा तो इसे फट और ज्यादा उनकी तरह लेंटर कीट की तरह नहीं है सिंपल सा बॉक्स को साइड करते हैं मर्पी बात में देखेंगे बॉक्स एक और पनी के अंदर है यह आगया हमारा helmet अगर आप देखेंगे तो सिंपल हाफ फेस का helmet है रोयल इंफिल्ड कंपनी का helmet है तो यहां पर आप हमेट नहीं तूटेगा इसलिए तो हैलमेट बहुत ही जादा सिंपल है और इसलिए यह थोड़ा सा सस्ता भी है अगर बात करें इसकी प्राइजिंग के ऊपर ना टैग लगा हुए तो इसे पहन के देखते हैं इसकी फिटिंग कैसी है पहनने के बाद कैसा लगेगा तो ख सिंपल अच्छा हेलमेट है बहुत अच्छी फिटेंग है सिंपल है ऐसा नहीं है बहुत ही ज्यादा लेकिन कंपनी बहुत प्रीमियम है तो अब इसका जो इग्जेक्ट प्राइज वह आपको दिखाते हैं इसके इसके कर पे तो बैसिकली MRP है इसकी 1950 रुपे और यह था हमारा 1900 रुपे का है या नहीं है तो बॉक्स को सबस्के पहले साइड कर देते हैं हमें यह खासी है कि इनके हलमेट के अंदर श्टीकर MRP का लगा होता है तो यह थोड़ा सा प्रीमियम होगा थोड़ा सा के बहुत ज्यादा और स्क्रेच की बात करें ग्लास की बात करें तो एंटी स्क्रेच इस्क्रेच रिस्टेंट ग्लास इसक्रेच नहीं पड़ेंगे उसके अलावा और यहां पर भाई काफी ज्यादा औक सिजन के लिए आपको एर अच्छी मिल जाए उसके लिए यहां पर एक दो तीन चार पाँ छह चाथ जगए यहां पर फिल्टर जाली दी हुई है और बात करें अंदर का जो इसका इंटीरियर है उसकी बात करें अगर तो वह भी बहुत ही ज्यादा प्रीमियम है देख पा काफी अच्छी फिटेंग है ऐसा नहीं है कि पहनने के बाद कभी कभी कोई कोई हेलमेट ऐसा होता है पहनने के बाद दमसा घुरता है तो इसका मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ भी है सबसे बड़ी बात यह कि आपको ब्रैंड मिल रहा है थोड़ा सा महंग है अब नॉर प्राइब मुझे लगता है ज्यादा है पर कंपनी जो है अपना नाम दे रही है तो भी नाम के पैसे भी यहां पर भाई इसकी प्राइजिंग कम है इसका प्राइज है 3700 यानी 3700 रुपे तो इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या ये 3700 रुपे के हिसाब से वर्थ है या नहीं है तो बॉक्स को इसके साइड करते हैं और एक और बॉक्स के अंदर पैक है ये है हमारा 3700 का हेलमेट सही बताओ ना मै इससे अच्छा मुझे यह वाला है कालर भी अच्छा है बिजाइन बहरा रहे थिम्स सोगां और ये जब फ़र मेट है अच्छा वाएं आंदर यह जो हैलमेट है इसके ऑनदर भी आपको एर के लिए यहां पर जाली दि हुए है लोकर के खुल सकती है लेकिन यहां पर आपको एक दो तीन चार पांच यह मतलब यह जो है ना दोनों की जो डिजाइन है वह बिल्कुल डिफरेंट है और बात करें स्क्रेच की तो ग्लास की तो यह भी एंटी स्क्रेच वगरा नहीं आएंगे अगर आप ब्लेड वगरा नाखुन वगरा ऐसे लग करेंगे अगर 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 बिलेगा और बात करेंगे तो इसे पहन के देखते हैं उसके बाद इसकी प्राइजिंग का जो है श्टीकर वगरा वो सब आपको दिखाएंगे तो इसे खोल लेते हैं अंदर से बहुत ज्यादा प्यारा हेलमेट इसकी जो अंदर की फिटेंग है वो बड़ी प्यारी है तो पहन के देखते हैं मेरे साइज के हिसाब से मुझे लगता है कि हलका सा टाइट है मेरे लिए थोड़ा सा इससे बड़ा साइज होना था देखते हैं इसकी अगर आपको दिखात स्टाइल नंबर अलग दिया हुआ है उसके बाद कलर है इसका डैजट स्टॉम साइज इसका मीडियम है इसलिए थोड़ा सा मुझे टाइट लगा था पैकिंग डेट है इसकी इकतिस बारा दोजार बीस बहुत ही पुराना पीस था यह और बाकी MRP 3700 रुपे है इसकी और मैं बात करूं तो यहां पर मैनुफेक्चिंग इसे किसमें किया है देखो रोयल इंफिल्ड अगर यहलमेट दे रहा है तो रोयल इंफिल्ड खुद नहीं बना रहा किसी ने किसी अथ्राइज ब्रैंड से लिए किस ब्रैंड से लिए तो यहां पर इन्होंने बड़े- यह तो यह थे हमारे रोयल इंफिल्ड के कुछ प्रीमियम हेलमेट कुछ सस्ते हैलमेट और सबसे सस्ता जो था ठाटा सूर्पेका था तो मुझे यह हैलमेट अच्छा लगा परस्णली भाई मेरे पास भी रोयल इंफिल्ड के दो हैं तो अच्छा है बाकि आप अगर यू झाल